हलो दोस्तो मैं हुशी उली और मेरी किचिन में आप सबका स्वागत है आज घर में बिलकुल भी सबजी नहीं थी तो टमाटर, आलू और हराधनिया ये तीन चीजे मुझे मिली है और इन तीन चीजों से मैं बहुत ही बड़िया आलू टमाटर के सबजी बना कर तैयार करने वाली हूँ तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ कर सकते हैं बहुत ही यामी लगती है खाने में और बहुत ही टेस्टी है रोटी, चापाती या चावल किसी के साथ भी सार्ब कर सकते हैं तो सबसे पहले मैंने लिए है आलू और आलू काटकर मैंने धो कर लिए हैं चोटे छोटे ही काटे है ताकि जल्दी जल्दी गल जाए और यहाँ पर देखिए मैंने लिया है दो medium size के प्याज बारिक काट कर आप चाहे तो slice करके भी काट सकते हैं कोई भी problem नहीं है और यहाँ लिया है मैंने दो tomato लिया है बारिक बारिक चॉप करके और एक टमाटर लिया है मैंने बिल्कुल बड़ा बड़ा चॉप करके लिया है मतलब कि राफली चॉप किया है तो जो मैंने बारिक चॉप किया है वो मैं ग्रेवी के लिए यूज करूँगी मसालों के लिए और यह जो ड्राफली काटा है यह मैं ऐसे ही यूज़ करूँगी मतलब कि सबजी की तरह और यहाँ देखिए आधरक लसुन कूट कर लिया है मैंने एक तेबिल स्पून भरके होका इतना लिया है आप चाहे तो पेस्ट का भी इस्तिमाल कर सकते हैं और यहाँ लिया है मैंने क ज्यादा बारिक नहीं है थोड़ा दरदरा सा पाउडर है तो इतनी ही चीज़े हमें अरेंज करने की जरूरत है और बाकी जो चीज़े चाहिए हमें वो अल्रेडी किचिन में अवेलेबल है तो वो मैं आपको बात में दिखाती हूँ चलिए कड़ाई के और चलते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम कड़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे और तेल में आलू को फ्राइ कर लेंगे आलू की सबजी कभी भी बनाना होना तो पहले आलू को अगर फ्राइ कर ले तो उसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है बहुत ही अलग स्वाद आता है तो तेल म मैं थोड़ा सा नमक डाल जी हूँ और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल जी हूँ बिल्कुल थोड़ा थोड़ा और उसके बाद मैं आलू डाल के फ्राइ करूंगी हलका लाल लाल करके फ्राइ करूंगी तेल गरम हो चुका है तो अभी मैं आलू डाल दोंगी और अच्छे स देखिए हमारा आलो बिल्पल फ्राई हो चुका है तो मैं अभी इनको निकाल ले डियू एक प्लेट में और देखिए काफी तेल बचा हुआ है तो इसी तेल में हम डाल देंगे जीरे सर्षो जो की तड़के के लिए होगा half teaspoon जीरे डाल दिया half teaspoon सरसो और 2-3 तेजपत्ते डालेंगे और सारी चीजों को अच्छे से चटकने देंगे अच्छे से फटने देंगे और उसके बाद हम डालेंगे पेयाज और पेयाज का कलर हलका से ब्राउन होना तक हमें फ्राई करना है और उसके बाद हम डालेंगे अधरक लसुन का पेस्ट या कूट मैंने कूट लिया है और आप चाहे तो पेस्ट का इस्निमल कर सकते कोई भी प्राउब्लम नहीं है तो अभी अच्छे से चलाते हुए भूनेंगे जब तक कि अधरक लसुन का जो कचप लेवर है वो खतम नहीं हो जाता कचप लेवर खतम हो चुका है अभी हम डालेंगे टमाटर और टमाटर डालने के बाद हम नमक भी डालेंगे स्वादानुसाद अच्छे से मिलाएंगे नमक शुरू में कम ही डाले बाद में हम चेक करके फिर से डाल सकते हैं अभी अच्छे से मिलाने के बाद हम डालेंगे कुछ पाउडर मसाले तो 140 टीजपून हल्दी पाउडर, एक टीजपून धनिया पाउडर स्वाद के हिसाब से लाल मिर्ची पाउडर यहाँ पर लेरियो में एक चममज कांदा लसून मसाला यह एक महराश्यन मसाला है आपके पास नहीं है तो आराम से स्कीप करें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और अभी लेरियो में आदा टीजपून कश्मिरी लाल मिर्ची का पाउडर यह लेरियो अच्छा कलर के लिए और कुछ नहीं थोड़ा से पानी डालेंगे पानी डालकर अच्छे से भूनेंगे ढखान लगा कर मेडियम टु लो हीट पर करेंगे और अच्छे से भूनेंगे जब तक की टमाटर बड़ीयां से सॉफ्ट नहीं हो जाता और मसालों में से तेल भी रिलीज नहीं हो जाता तो अभी हम ढखन लगा देंगे बीच बीच में ढखन अटा कर चलाते जरूर रहना है और चेक करते रहना है तो अभी लगबग 4-5 मिनिट बाद यह है टेक्स्चर मसालों में से तेल अलग हो चुका है और टमाटर भी बहुत बढ़िया से सॉफ्ट हो चुका है तो अभी हम ढाल देंगे यह फ्राइक किये हुए आलू और फिर से एक बढ़ बढ़िया से मेक्स करेंगे अच्छे से मिलाने के बाद हम अभी पानी डाल देंगे ग्रेवी के लिए तो प्लेट में काफी तेल है इसलिए मैं ऐसे ही प्लेट को धो कर पानी डाल जी हूँ ताकि तेल चला जाए कड़ाए में और अपनी हिसाब से पानी डाल देंगे जितना की आप पतला या जितना गाड़ा चाहते है उस हिसाब से पानी डाल देजिए और अभी हम फीर से ढख-ढख कर पकाएंगे लेकिन ढकन लगाने से पहले हम भुनी हुई मोंफ़ली का पाउडर भी ढाल देंगे और जो हमने रखा था टमाटर जो राफली काट कर रखा था वो भी ढाल देंगे तो अभी मैं टमाटर भी डाल दोंगी और उसके बाद हम धाग देंगे धाग धाग कर पकाएंगे और पहले हीट को हाई कर देंगे जब अच्छा से उबाल आ जाएगा उसके बाद हीट को मीडियम करके पकाएंगे जब तक कि आलू और टमाटर टमाटर पर ऐसे ही गल जाता है आलू बेसिकली अच्छे से गल नहीं जाता तब तक के लिए तो धकन लगा देते हैं हीट हाई है अभी तो देखिए अच्छा से बड़िया सा उबाल आ चुका है तो अभी हम फिर से एक बार मिक्स करेंगे और अभी धकन लगा देंगे फिर से हीट को मीडियम करके तो लगबग 10 से 12 मिनट बाद अभी आलू बहुत बड़िया से कुक हो चुका है तो एक बार चेक कर लेंगे फाइनली देखिया आलू अच्छे से पक चुका है तो अभी लास्ट में हमें कुछ चीज डालने की जरूरत है जो है थोड़ा सा गरम मसाला आधा टीस्पून गरम मसाला डाल रही हूं मैं और डालेंगे थोड़ा से फ्रेश हरा धनिया जो कि मैंने पहले ही काट कर दिखाया था आपको और लास्ट में डालेंगे थोड़ इसी चीनी बिल्कुल वन फोड़ टीस्पून जितनी चीनी डालेंगे इससे क्या होगा टमाटर का जो खटा स्वाद होता है वो बढ़िया से बैलन्स हो जाएगा और खाने में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा तो हरा धनिया और गरम मसाला डालने के बाद लगबग एक दिर मिन्ट के लिए फिर से उबाल लेना है और उसके बाद हमारी सबजी बढ़िया से तयार हो चुकी है तो अभी हम गरमा गरम सबजी को सार्व करेंगे अभी इस सबजी को आप चाहे तो रोटी चपाती के साथ भी सार्व कर सकते है या तो चावाल के साथ भी सार्व कर सकते है बहुत ही यामी बनकर तयार हुई है दोस्तों जरूर इस तरह से रेसिपी ट्राइ कीजिए और ट्राइ की तो कमेंट करके जरूर बताए कि आपको कैसी लगी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज एक लाइक करें और प्लीज प्लीज मेरे चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें आज के लिए यह तक ही मिलते हैं अगली वीडियो में और तब तक के लिए जय हिंद वंदे मातरम